IPL 2025 के मेगा ऑक्शन में अब बस कुछ दिनों का समय है और जब कुछ दिनों का समय है तो यहाँ पे बहुत सारे र्यूमर हमारे सामने निकल के आ रहे हैं जो कि आईपीएल के रिटेंशन और ऑक्शन से पहले हमें कुछ रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है। एक दो र्यूमर नहीं है, बहुत सारे र्यूमर है और बहुत सारे बड़े बड़े खिलाड़ियों के ऊपर है जो कि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। जो जो र्यूमर निकल के आ रहे हैं, चाहे वो राशिद खान से रिलेटेड हो, केएल राहुल से रिलेटेड हो, Rishabh Pant से रिलेटेड हो, उन सभी के बारे में हम आपको बताएंगे इस वीडियो में डिटेल के साथ। तो बस वीडियो को एंड तक देखिए, आपका ज्यादा समय नहीं लेंगे। सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram पे भी आ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे क्रिकेट से जुड़ी आपको बहुत सारी खबर हम प्रोवाइड करते रहते हैं। तो हम चलते हैं, सबसे पहले शुरू करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम से, जिसके खिलाड़ी यानी कि कप्तान केएल राहुल IPL 2025 में शायद इस टीम को छोड़ सकते हैं। तो इनका मामला क्या है? लास्ट ईयर हमने देखा था एलएसजी और केएल राहुल के बीच जो अनबन हुई थी, उसके बाद से ही ये र्यूमर निकल के आ रहा है कि ये दोनों अब एक दूसरे का साथ छोड़ सकते हैं और ये बहुत हद तक पॉसिबल भी होने वाला है, क्योंकि केएल राहुल ने हाल ही में जो एलएसजी के साथ एक मीटिंग हुआ था, केएल राहुल और एलएसजी ओनर का एक मीटिंग हुआ था और उस मीटिंग में केएल राहुल ने कुछ भी एक्सेप्ट नहीं किया है कि वो उनके तरफ से रिटेन होने को तैयार हैं। यानी कि एलएसजी के ओनर ने उनको ऑफर किया था रिटेंशन, लेकिन केएल राहुल ने उस रिटेंशन को एक्सेप्ट नहीं किया है। तो अभी तक केएल राहुल कुछ भी कंफर्म नहीं है। एलएसजी के ओनर शायद उनको अपनी टीम में देखना चाहते हैं, बट एज ए प्लेयर देखना चाहते हैं, और इसी वजह से केएल राहुल ने उस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया। और हो सकता है कि अब केएल राहुल उस ऑफर को रिजेक्ट करके मेगा ऑक्शन में आए, ऑक्शन टेबल पे आए, जहां पे हमें इनके ऊपर एक बड़ी बिडिंग वॉर देखने को मिल सकती है। फिर अगले खिलाड़ी यानी कि Rishabh Pant के ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या वो भी कहीं जाने वाले हैं आरसीबी के टीम में, क्योंकि रिपोर्ट्स में तो ऐसा बताया गया है कि आरसीबी की टीम Rishabh Pant को टारगेट करने वाली है। आरसीबी की टीम ने Rishabh Pant के ऊपर अपनी नजर गड़ाई हुई है कि वो मेगा ऑक्शन में आए और आरसीबी उनको खरीद के अपना कप्तान बनाए। लेकिन सिर्फ आरसीबी नहीं बल्कि सीएसके की टीम भी अदर हैंड पे है और वो भी Rishabh Pant को टारगेट करने का पूरा मन बना चुके हैं, क्योंकि डीसी की टीम एक नया कप्तान ढूंढ रही है। इसी वजह से Rishabh Pant भी उस टीम को छोड़ना चाहते हैं। और ये सारे Rumours हैं, कुछ कंफर्म नहीं है, इसी वजह से आप जब तक रिटेंशन ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हो जाता सभी दसों टीमों की, तब तक आप कुछ भी कंफर्म मत मानिएगा। फिर बात करते हैं पंजाब किंग्स की टीम की, और पंजाब किंग्स की टीम के प्राइम बॉलर Arshdeep यादव भी मेगा ऑक्शन में आ सकते हैं, ऐसा कुछ रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है। हालांकि मुझे पर्सनली ये रिपोर्ट कहीं ना कहीं फेक लगती है, क्योंकि मुझे लगता है कि पंजाब की टीम Arshdeep सिंह को जाने नहीं देगी। अगर 18 करोड़ भी वो मांगते हैं तो शायद पंजाब की टीम उनको दे दे, क्योंकि इनके लिए अच्छा परफॉर्मेंस ये करते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट का एक्सपीरियंस इनको हो चुका है, तो अब इनके एक मेन प्राइम बॉलर ये बन चुके हैं और 18 करोड़ वो डिजर्व करते हैं जिस तरह का परफॉर्मेंस इन्होंने पिछले 1-2 सालों में किया है। तो इसी वजह से आप इस रिपोर्ट को आप फेक मानिए या फिर आप इसको आप साइड में कर दीजिए, क्योंकि मुझे ये सच नहीं लगता। फिर इसी तरह एक और गेंदबाज कुलदीप यादव के बारे में भी बताया जा रहा है कि कुलदीप यादव दिल्ली कैपिटल्स की टीम से रिलीज होने वाले हैं। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आता कि अगर दिल्ली की टीम Rishabh Pant को भी रिलीज कर देगी, कुलदीप यादव को भी रिलीज कर देगी, तो रिटेन किसे करेगी। तो इसी वजह से ये जो रिपोर्ट है ये भी फॉल्स रिपोर्ट है। मुझे लगता है कि अगर पंत रिलीज हो रहे हैं तो कुलदीप यादव 100% रिटेन होंगे। हो सकता है कि पंत और कुलदीप ये दोनों ही रिटेन हो जाएं। इसी वजह से कुलदीप यादव के रिलीज होने के चांसेस जो हैं वो लगभग लगभग बहुत कम हैं। फिर आगे बात कर लेते हैं राशिद खान के ऊपर कि क्या वो भी मेगा ऑक्शन में आने वाले हैं। वेल, मुंबई की टीम ने तो इनको 20 करोड़ ऑफर किए हैं कि आप मेगा ऑक्शन में आइए, हम आपको मैक्सिमम 20 करोड़ की बोली लगा के देंगे। इसी वजह से शायद राशिद खान का भी मन डोल जाए, क्योंकि इससे पहले भी जब वो एसआरएच की टीम में थे तो वहां पे रिटेंशन, फर्स्ट रिटेंशन ना मिलने के वजह से फर्स्ट रिटेंशन ना मिलने की वजह से उन्होंने एसआरएच की टीम को छोड़ दिया था। बाद में जीटी को जाके ज्वाइन किया जहां पे उनको 16 करोड़ मिले थे। तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि वो मेगा ऑक्शन में आ जाएं और मेगा ऑक्शन में आ जाते हैं तो शायद उनको 20 करोड़ से ज्यादा भी उनको मिल जाए। फिर कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की बात करें तो कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम भी श्रेयस अय्यर को रिलीज करने का मन बना चुकी है, ये भी रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है। बहुत सारे रिपोर्ट्स है भाई, बहुत कंफ्यूजन है, हम आपको एक एक करके बता रहे हैं। I hope कि आपको समझ आ रहा हो। तो केकेआर की टीम भी अपने कप्तान श्रेयस अय्यर को रिलीज करने का सोच रही है, जो कि आपको बहुत पहले से पता होगा। और अब इसके कुछ कुछ चांसेस भी दिख रहे हैं, क्योंकि केकेआर के पास रिंकू सिंह है, उसके बाद हर्षित राणा है, फिर वरुण चक्रवर्ती है, नीतीश राणा है, वेंकटेश अय्यर है। तो यार बहुत सारे इनके पास इंडियन खिलाड़ी हैं और ऐसे में श्रेयस अय्यर जिन्होंने लास्ट ईयर इनके लिए कुछ उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था, उनको शायद ये रिलीज कर दे, क्योंकि फर्स्ट रिटेंशन 18 करोड़ केकेआर की टीम श्रेयस अय्यर को नहीं देना चाहती है। और फिर बात कर लेते हैं शशांक सिंह के ऊपर, जो कि पंजाब किंग्स की टीम में हमें इस साल दिखाई दिए थे। पंजाब ने इनको गलती से खरीदा, लेकिन इस गलती का पूरा का पूरा फल इनको IPL 2024 में मिला, जहां पे शशांक सिंह ने एक तूफानी बल्लेबाजी करके दिखाई थी। लेकिन अब शशांक सिंह को पंजाब की team as a uncapped player 4 crore में रिटेन करना चाहती है। और शशांक सिंह को भी पता है कि अगर ये मेगा ऑक्शन में जाएंगे तो 4 करोड़ तो कुछ नहीं है, दस करोड़ ये आराम से ले जाएंगे। इसी वजह से शशांक सिंह ने अनकैप्ड खिलाड़ी का ऑफर रिजेक्ट कर दिया है। वो चाहते हैं कि उनको आप डायरेक्ट रिटेन कीजिए चौदह करोड़ में, ग्यारह करोड़ में, अट्ठारह करोड़ में, ये आपके ऊपर है, बट वो चार करोड़ में रिटेन नहीं होना चाहते। वो चाहते हैं कि आप उनको ग्यारह करोड़ कम से कम तो दीजिए ही दीजिए, वरना वो मेगा ऑक्शन में जाएंगे और वहां से दस करोड़ ग्यारह करोड़ आराम से ले जाएंगे। तो इसी वजह से इनके भी पंजाब की टीम को छोड़ने के रूमर निकल के आ रहे हैं। तो इसी तरह से कई सारे Rumours हैं जो कि हम आपको अपने Telegram चैनल पे भी बताते रहते हैं। यहाँ पे तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि छोटे-छोटे Rumours निकल के आते हैं तो उसके ऊपर वीडियो बनाना थोड़ा टफ हो जाता है, लेकिन वहां पे हम आपको सब कुछ बता देते हैं। तो इसी वजह से वहां पे जाके हमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब भी कर लीजिए हमारे Instagram सॉरी यूट्यूब चैनल को और Telegram पे आज ही जैसा हमने आपको बताया था। मिलते हैं आपसे अगली एक नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.